इस वीडियो में आज हम सीखेंगे पूर्ण संख्याओं के योग और व्यवकलन पर गुणन का वितरण या बंटन गुण यानी डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। मान लीजिए प्रतिदिन आपके पापा आपको तीन रुपए देते हैं और माँ दो रुपए, जिन्हें आप गुल्लक में जमा करते हो। क्या आप बता सकते हैं पाँच दिन में आप कितनी धनराशि जमा कर पाओगे? इसे हल करने के दो तरीके हैं। विधि एक, आप एक दिन की कुल राशि पता कीजिए, जो होगी तीन धन दो रुपए। इस प्रकार पाँच दिन में आप पाँच गुना तीन धन दो रुपए इतनी धनराशि जमा कर पाओगे। इसका हल होगा पाँच गुना पाँच यानी कि पच्चीस। विधि दो, एक तरीका यह भी है कि पहले आप पाँच दिन में पापा से कितने रुपए मिलेंगे यह प्राप्त करें, फिर पाँच दिन में माँ से कितने रुपए मिलेंगे यह प्राप्त करें, फिर दोनों धनराशियों को जोड़ें, यानी कि पाँच गुणा तीन धन पाँच गुणा दो करें। इसका हल होगा पंद्रह धन दस यानी पच्चीस। क्या ये पहले हल के समान ही है? हाँ। तो क्या हम कह सकते हैं पाँच गुणा तीन धन दो बराबर है पाँच गुणा तीन धन पाँच गुणा दो के? हाँ। इसका अर्थ क्या है? यहाँ दो संख्याओं के योग को बांटा गया है, यानी कि योग पर गुणन का वितरण हुआ है। ठीक इसी तरह किन्हीं भी तीन पूर्ण संख्याओं ए, बी और सी के लिए ए गुणा बी धन सी का ए गुणा बी धन ए गुणा सी के रूप में वितरण किया जा सकता है। इसे योग पर गुणन का वितरण गुण यानी कि distributive property of multiplication over addition कहते हैं। क्या व्यवकलन यानी सब्ट्रैक्शन पर भी गुणन का वितरण किया जा सकता है? सोचिए सोचिए। आइए इसे समझें। मान लीजिए प्रतिदिन आपके पापा आपको तीन रुपए तो देते हैं और आप उसमें से दो रुपए प्रतिदिन खर्च करते हो, तो पाँच दिन बाद आपके पास कितनी धनराशि जमा होगी? इसे भी हम दो विधियों से हल कर सकते हैं। पहली, पाँच गुणा तीन ऋण दो इस विधि से, जिससे पाँच यह जवाब प्राप्त होता है, और दूसरी, पाँच गुणा तीन ऋण पाँच गुणा दो इस विधि से भी हमें पंद्रह ऋण दस यानी पाँच ही जवाब प्राप्त होगा। इस तरह से पाँच गुणा तीन ऋण दो बराबर है पाँच गुणा तीन ऋण पाँच गुणा दो के।
यानी कि पूर्ण संख्याओं के व्यवकलन पर भी गुणन का वितरण किया जा सकता है। यानी कि किन्हीं भी तीन पूर्ण संख्याओं a, b और c के लिए a गुणा b ऋण c का a गुणा b ऋण a गुणा c के रूप में वितरण किया जा सकता है। इसे व्यवकलन पर गुणन का वितरण गुण यानी distributive property of multiplication over subtraction कहते हैं। इस तरह से आज हमने सीखा पूर्ण संख्याओं के योग और व्यवकलन पर गुणन का वितरण या बंटन गुण यानी डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। अगले वीडियो में हम इस गुण के उदाहरण देखेंगे।